नमस्कार दोस्तों, welcome to swingtrade. इस वीडियो में हम बात करेंगे IGL और पेट्रोनेट दोनों स्टॉक के बारे में बात करेंगे। दोनों स्टॉक किसी के पोर्टफोलियो में अगर है तो उनको क्या करके चलना चाहिए, इस वीडियो में आखिर तक आप जरूर देखिए तो आपको एक क्लियरली व्यू मिल जाएगा इस स्टॉक में आपको आगे के लिए क्या करके चलना चाहिए। क्योंकि काफ़ी सारे फ्रेंड्स का ये सवाल था कि हम लोग ये स्टॉक लेके फंसे हुए हैं तो ये गलत स्टॉक है, हमने एंट्री कर लिया इसमें तो अभी लॉस बुक करके निकल जाएंगे। बहुत सारे फ्रेंड्स का ये सवाल है, अभी दो चार दिन से बहुत सारा सवाल आ रहा है इंद्रप्रस्थ गैस, गैस को लेके और पेट्रोनेट को लेके, तो इसीलिए मैंने सोचा एक वीडियो बना के पोस्ट कर देते हैं। और यूट्यूब में भी एक कमेंट आया था काशिफ भाई का, जो कि हमारा पुराना सब्सक्राइबर है, तो इस बेसिस पे मैंने इस वीडियो बनाया। फ्रेंड्स देखिए, पहले एक बार इसका वीडियो शुरू करने से पहले आप सबको जरूर रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप इस चैनल पर नया है चैनल को तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ में बेल आइकन बटन को भी प्रेस करके रख लीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिल सकता है। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। फ्रेंड्स अगर देखेंगे ये स्टॉक ने लास्ट एक महीने में ये स्टॉक में दो परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न मिला है, लेकिन लास्ट सिक्स मंथ्स में थर्टी परसेंट का नेगेटिव रिटर्न है। और इसी हिसाब से एक साल का अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे अट्ठाईस परसेंट का नेगेटिव रिटर्न है, तो यहाँ पे पाँच साल में पॉजिटिव रिटर्न मिला है एट्टी फोर परसेंटेज का। और मैक्सिमम चार्ट पैटर्न अगर देखते हैं तो यहाँ पे चौदह सौ परसेंटेज का रिटर्न मिला है। फ्रेंड्स अभी जो प्रॉब्लम हो रहा है, अभी शॉर्ट टर्म में जिन्होंने भी एंट्री लिया है, जिन्होंने मतलब हमारा चैनल पे भी काफ़ी सारे फ्रेंड्स ने एंट्री लिया है IGL में, क्योंकि मैं खुद भी एडमिट करता हूँ, मैंने पहले भी बताया हूँ कि मैंने IGL को भी मैंने कवर किया हूँ, ये भी मेरा पोर्टफोलियो में भी ये है, डिस्क्लेमर के लिए आपको बता रहा हूँ। लेकिन इसमें मेरा कोई बाइंग और सेलिंग का रिकमेंडेशन नहीं है। मैं जो है मैं अपना पोर्टफोलियो में क्या करके चलने वाला हूँ इस वीडियो में मैं बताऊंगा। देखिए स्टॉक में थर्टी फोर परसेंटेज का करेक्शन आ चुका है, ठीक है। और कंपनी अगर लॉन्ग टर्म का चार्ट पैटर्न देखेंगे बहुत बेहतरीन लॉन्ग टर्म का चार्ट पैटर्न है, ठीक है। अभी जो इंपैक्ट पड़ रहा है तो ये फ्यूचर को लेके इंपैक्ट पड़ रहा है, और यहाँ पे जिस हिसाब से ग्लोबल सिनारियो बन रहा है तो उस बेसिस पे ये स्टॉक में इंपैक्ट पड़ रहा है, ठीक, ये एक मेन रीजन है। तो उसके बाद में लेकिन कंपनी का अगर पास्ट परफॉर्मेंस को अगर हम चेक करेंगे तो कंपनी ने परफॉर्मेंस में कोई तो खराब नहीं किया, कभी भी यहाँ पे सेल्स में इतना बड़ा इंपैक्ट नहीं आया। अभी देखिए दिसंबर का क्वार्टर में यहाँ पे बाईस सौ करोड़ का सेल्स भी हुआ था। अगर हम प्रॉफिट की बात करेंगे, कंपनी कंसिस्टेंटली प्रॉफिट जनरेट कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम बात करेंगे, यहाँ पे कंपनी का एनुअली अगर प्रॉफिट, नेट प्रॉफिट के बारे में बात करेंगे, यहाँ पे कंसिस्टेंटली ग्रोथ दिखा रहा है, तो यहाँ पे सेल्स भी कंसिस्टेंटली ग्रोथ दिखा रहा है। तो उसके साथ में अगर बैलेंस शीट देखेंगे तो यहाँ पे रिजर्व देखिए, रिजर्व बहुत बढ़िया से यहाँ पे इंप्रूवमेंट हो रहा है, रिजर्व में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर डेट की बात करेंगे, कंपनी के ऊपर इतना ज़्यादा डेट भी नहीं है, ओनली नाइन्टी सेवन करोड़ का डेट है, ठीक है, जो भी वन परसेंट भी वन परसेंट है।
यहाँ पे 6600 करोड़ है, तो इस हिसाब से 1.5% आएगा, ठीक है। तो इस हिसाब से अगर हम देखते हैं यहाँ पे बैलेंस शीट भी बेहतरीन है। उसके साथ में अगर प्रमोटर की बात करेंगे, यहाँ पे प्रमोटर देखिए 45% प्रमोटर के पास में होल्डिंग है। और प्रमोटर कौन है देखिए यहाँ पे प्रमोटर गेल है और बीपीसीएल है। तो उसके साथ में एफआई देखिए यहाँ पे 20% एफआई के पास में होल्डिंग है और डीआई के पास में यहाँ पे 16% का होल्डिंग है, गवर्नमेंट के पास में 5% का होल्डिंग है और पब्लिक के पास में 30% का होल्डिंग है। तो इस हिसाब से अगर हम कंपनी के बारे में बात करेंगे, कंपनी तो फंडामेंटली बहुत स्ट्रांग कंपनी है, क्योंकि यहाँ पे आरओसी अगर देखेंगे यहाँ पे 24% का आरओसी भी है और प्रमोटर प्लेज भी नहीं है कंपनी में। उसके साथ में डेट फ्री कंपनी है, ठीक है। ये सारा जो पैरामीटर देखते हैं ना, तो ऐसा नहीं है कि कंपनी अभी जो अभी जो कुछ दिन से जो नेगेटिविटी चल रहा है, जिस हिसाब से मार्केट में ग्लोबल सिनेरियो की लेके अभी जिस हिसाब से स्टॉक में करेक्शन आ रहा है, ये ज़्यादा दिन नहीं रुकने वाला है। हो सकता है एक वन क्वार्टर टू क्वार्टर में इम्पैक्ट आ सकता है, लेकिन ये जो इम्पैक्ट है ना हमेशा के लिए नहीं है, क्योंकि कंपनी जिस हिसाब से ग्रोथ दे रहा है, लास्ट अगर आप इसका ट्रैक रिकॉर्ड देखेंगे, ट्रैक रिकॉर्ड के हिसाब से कंपनी जिस हिसाब से ग्रोथ दे रहा है यहाँ पे, ये कंपनी अभी का नहीं है। 98 में देखिए, 98 से ही इनकॉर्पोरेट हुआ है कंपनी। उसके साथ में इसका जब चार्ट पैटर्न देखते हैं ना, चार्ट पैटर्न को देख के बहुत बड़ा कॉन्फिडेंस बिल्ड होता है ये स्टॉक में, ठीक है। तो इस हिसाब से कंपनी इससे पहले क्या कभी गिरावट नहीं हुआ है? हुआ है, बहुत बार हुआ है। देखिए उस टाइम पे भी तो कुछ ना कुछ नेगेटिविटी आया है ना, तभी तो ये स्टॉक में करेक्शन हुआ था उस टाइम पे। देखिए तो वहाँ पे कितना परसेंट तक करेक्शन हुआ है, 53% तक गिरावट पहले भी देखने को मिला था 2011 से लेके 12 तक का। तो यहाँ पे जब एक साल में 2011 सितंबर से लेके तो यहाँ पे मई तक का करेक्शन था, तो यहाँ पे ऑलमोस्ट नाइन मंथ्स का करेक्शन था। नाइन मंथ्स में 53% का गिरावट देखने को मिला था। उसके बाद में स्टॉक ने रिकवरी किया कि नहीं किया, यहाँ पे यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो स्टॉक का प्राइस 86 था, उसके बाद में रिकवरी किया कि नहीं किया, जरूर किया है, क्यों नहीं किया। देखिए यहाँ पे जो 86 का जो प्राइस है, यहाँ पे तोड़ के फिर स्टॉक ने फिर लाइफ टाइम हाई अचीव किया ना, तो उसके लिए थोड़ा टाइम जरूर लगा है, ऐसा नहीं कि टाइम नहीं लगेगा। तो यहाँ पे देखिए 2012 से लेके तो यहाँ पे तो 2014 14 तक ये लग गया, 2014 तक, 2012 से लेके 2013-14 तक का ये कवर अप हुआ है। तो ऐसा ऐसा नहीं है कि इमीडिएटली आपको उसका रिजल्ट दिख जाएगा, ठीक है, ऐसा हुआ है। उसके बाद में देखिए यहाँ पे भी एक करेक्शन हुआ था, कितना परसेंटेज का करेक्शन देखने को मिला था यहाँ पे देखिए 2017 को, 2017 को अगर हम देखते हैं ये स्टॉक में भी एक 30% तक का करेक्शन देखने को मिला था, ठीक है। तो उसके बाद में अगर हम बात करेंगे यहाँ पे कुछ साल पहले भी करेक्शन देखने को मिला था, 275 तक का आया था ये, 275 नहीं 221 तक आया था। तो यहाँ पे देखिए 335 से लेके 221 तक भी ये स्टॉक आया था, यहाँ पे 34% का करेक्शन देखने को मिला था। उसके बाद में बिफोर कोविड 2020 को देखिए, कोविड के टाइम पे थर्टी टू परसेंटेज का करेक्शन देखने को मिला था। इससे बीच बीच में होता रहता है, ऐसे नेगेटिविटी जो न्यूज़ है वो आता रहेगा, इससे स्टॉक में जरूर करेक्शन होगा। तो अभी थर्टी फोर परसेंटेज का करेक्शन है, ठीक है। मेरे हिसाब से जिन्होंने ये अपना पोर्टफोलियो में लेके रखे हुए हैं, तो मैं तो अपना खुद का सलाह, मैं खुद जो कर रहा हूँ, मैं आपको ऑनेस्टली वही बताना चाहूँगा। स्टॉक फंडामेंटली बहुत स्ट्रॉन्ग स्टॉक है, तो इसमें मेरे हिसाब से आपको लॉस बुक नहीं करना चाहिए, क्योंकि कंपनी फंडामेंटली बहुत स्ट्रांग है, तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप अगर लॉस बुक करेंगे, कितना स्टॉक में लॉस बुक करेंगे, एक स्टॉक में, दो स्टॉक में, तीन स्टॉक में, तो लॉस हो जाएगा ना आपको। तो लेकिन अगर आपने, अगर आपका पोर्टफोलियो में आपने थर्टी स्टॉक लेके रखा है, फिफ्टी स्टॉक लेके रखा है, थर्टी स्टॉक मेरे हिसाब से थर्टी स्टॉक आपने लेके रखा होगा मिनिमम। अगर थर्टी स्टॉक आपका पोर्टफोलियो में है तो उसमें से एक स्टॉक अगर परफॉर्म नहीं करता है, अगर पांच स्टॉक भी परफॉर्म नहीं करता है, मेरे हिसाब से कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। एक साल के लिए अगर पांच स्टॉक परफॉर्म नहीं भी करे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो अगले साल वो परफॉर्म करेगा ना, तो ये साल अगर परफॉर्म नहीं किया, अगले साल वो डबल परफॉर्म करेगा। ऐसा आपने जरूर देखा होगा, मैंने आपको एग्जाम्पल तो बताया था डेल्टा क्लब में, जब स्टॉक गिरता जिस हिसाब से ना, जब स्टॉक में रिबाउंड आता है ना, तो उस हिसाब से वहां पे रुकता नहीं है, ऑल टाइम हाई के पास में रुकता नहीं है। तो जितना डेप्थ है उतना डेप्थ फिर से कवर करता है वो उतना दिन में बहुत बड़ा पॉजिटिव रिटर्न देता है, ठीक है। तो ये भी आप मान के चलिए, कंपनी फंडामेंटली बहुत स्ट्रॉन्ग स्टॉक है, तो आपको लॉस बुक करने की जरूरत नहीं है। लेकिन जो भी आपको करना है आप आपका खुद का एनालिसिस पे कर लीजिए, ठीक है। ये मेरा खुद का सलाह है। तो यहाँ पे नेक्स्ट स्टॉक के ऊपर आ जाते हैं जो कि पेट्रोनेट है। पेट्रोनेट का काफ़ी दिन से ये भी सवाल है कि हमने गलत स्टॉक में एंट्री ले लिया, बल्कि मैंने इस स्टॉक में एक बार जब बताया था, जब चैनल स्टार्ट हुआ था तब भी मैंने बताया था swingtrade के लिए, और हमने प्रॉफिट बुकिंग भी कर लिया था इस स्टॉक में से, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे इसी हिसाब से अगर देखेंगे ये स्टॉक में एक महीने में माइनस पाँच परसेंटेज का नेगेटिव रिटर्न है, छः महीने में यहाँ पे सोलह परसेंट और सत्रह परसेंटेज का नेगेटिव रिटर्न है, यहाँ पे एक साल में पंद्रह परसेंट नेगेटिव रिटर्न है, और पाँच साल में देखिए स्टॉक ने बिल्कुल परफॉर्मेंस नहीं दिया है, दो परसेंट नेगेटिव रिटर्न है पाँच साल में। जिसने पाँच साल इन्वेस्टमेंट किया अभी भी उसका कैपिटल वहीं पे है। अगर हम बात करेंगे यहाँ पे मैक्सिमम चार्ट पैटर्न में बहुत बढ़िया है, बहुत बढ़िया रिटर्न दिया है, पच्चीस सौ परसेंटेज का रिटर्न दिया है, ठीक है। तो यहाँ पे इसी हिसाब से अगर हम बात करेंगे कंपनी लेकिन डिविडेंड बहुत बढ़िया देता है। मेरे, मुझे एक बार डिविडेंड मिला है, उसके बाद में मैंने प्रॉफिट बुकिंग किया था। अभी भी डिविडेंड यील्ड यहाँ पे टू परसेंटेज का डिविडेंड यील्ड है। और कंपनी के बारे में अगर बात करेंगे यहाँ पे ट्वेंटी नाइन थाउजेंड करोड़ का मार्केट कैप है, स्टॉक का पी अभी ओनली नाइन पे ट्रेडिंग हो रहा है। अगर डेट के बारे में बात करेंगे zero point two eight percentage का डेट है, जीरो पॉइंट टू एट का डेट है। अगर कंपनी का ऑल टाइम हाई के बारे में बात करेंगे तीन सौ दो है, स्टॉक अभी ट्रेडिंग हो रहा है वन नाइन्टी फाइव पे, ठीक है। तो इस हिसाब से प्रमोटर प्लेज भी जीरो है, आर ओ सी भी ट्वेंटी नाइन परसेंटेज है।
तो कंपनी गैस इंडस्ट्री के साथ में जुड़ा हुआ है। अगर हम कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट के बारे में बात करेंगे, यहाँ पे बारह हज़ार पाँच सौ सत्तानवे करोड़ का यहाँ पे सेल्स देखने को मिला था, जो कि सबसे हाईएस्ट सेल्स देखने को मिला था। उसके साथ में अगर नेट प्रॉफिट के बारे में बात करेंगे, नेट प्रॉफिट ग्यारह सौ चौवालीस करोड़ का नेट प्रॉफिट देखने को मिला था। नेट प्रॉफिट भी बारह क्वार्टर में लास्ट ट्वेल्व क्वार्टर्स में सबसे हाईएस्ट देखने को मिला है, ठीक है। तो कंपनी में तो इतने से तो प्रॉफिट भी बढ़िया है, उसके साथ में नेट प्रॉफिट भी बढ़िया है, आरओसी भी बढ़िया है। उसके साथ में लास्ट चार क्वार्टर का अगर हम बात करेंगे, यहाँ पे बत्तीस सौ छब्बीस करोड़ का यहाँ पे नेट प्रॉफिट देखने को मिला है, जो कि अभी तक का सबसे हाईएस्ट है। उसके साथ में सेल्स में अगर हम बात करेंगे, यहाँ पे थर्टी नाइन थाउजेंड करोड़ का यहाँ पे सेल्स है, जो कि वो भी सबसे हाईएस्ट है। तो उसके बाद में अगर हम आ जाते हैं यहाँ पे बोरोइंग में, बोरोइंग में यहाँ पे ग्यारह हज़ार करोड़ का रिजर्व है, उसके साथ में बोरोइंग three five three four crore का बोरोइंग है, जो कि तीन हज़ार पाँच सौ करोड़ का बोरोइंग है। बोरोइंग इस कंपनी में है, तो उसके साथ में लेकिन इतना ज़्यादा नहीं है, तो हम तो जीरो पॉइंट फाइव से नीचे अगर बोरोइंग रहता है वो कंपनी को सिलेक्ट करते हैं। तो इस हिसाब से अगर प्रमोटर होल्डिंग के बारे में बात करेंगे, यहाँ पे फिफ्टी परसेंटेज प्रमोटर के पास में होल्डिंग है, और उसके साथ में यहाँ पे अगर हम बात करेंगे प्रमोटर कौन है, यहाँ पे ओ एन जी सी है, इंडियन ऑयल है, गेल है और बी पी सी एल है। उसके साथ में एफ आई के बारे में अगर बात करेंगे, यहाँ पे थर्टी फोर परसेंटेज का एफ आई के पास में होल्डिंग है, डी आई के पास में थ्री परसेंटेज का होल्डिंग है, और यहाँ पे पब्लिक के पास में ट्वेल्व परसेंटेज का होल्डिंग है। तो इस हिसाब से कंपनी परफॉर्मेंस तो बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस पहले से दिया है, लेकिन कुछ साल से अभी इतना बढ़िया परफॉर्मेंस नहीं दे रहा है। अगर आपके पोर्टफोलियो में है तो आप अभी स्विच करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अगर आपको होल्ड करना है तो होल्ड भी करके चल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। कंपनी फंडामेंटली अभी भी बहुत स्ट्रांग है, लेकिन अगर आप सोचते हैं ये स्टॉक काफ़ी दिन से कंसोलिडेशन में है, मुझे दूसरा कंपनी में बहुत बढ़िया सा अपॉर्चुनिटी है, लेकिन ये स्टॉक में अगर हम बात करेंगे, ये स्टॉक में अभी पाँच साल में इतना बड़ा रिटर्न नहीं दिया है, ठीक है, एक साल में इतना बड़ा रिटर्न नहीं दिया है, लेकिन अगर आप ये भी सोचते हैं कि इस जगह में अगर हम लॉस बुक करके और एक दूसरा स्टॉक में लेते हैं जहाँ पे वहाँ पे हंड्रेड परसेंटेज का गेन है, तो वो स्विच कर सकते हैं। ऐसा ऑफर है Stock Market में, ऐसा बहुत सारा स्टॉक है जो कि अगर आप एक साल के लिए भी होल्ड करेंगे ना तो आपको हंड्रेड परसेंट का भी रिटर्न मिल सकता है। ऐसा बिल्कुल हो सकता है, इसमें कोई मेरा रिकमेंडेशन नहीं है कि ये स्टॉक में मिलेगा वो स्टॉक में मिलेगा। मैं ऐसे आपको बताना नहीं, नहीं चाहता हूँ यहाँ पे ओपनली, क्योंकि वो सारा बहुत सारा प्रॉब्लम हो सकता है, ठीक है। और वो आपको भी पता है, अगर आपने Stock Market से काफ़ी दिन से जुड़े हुए हैं, आपको भी काफ़ी सारे स्टॉक पता होगा जो कि बहुत लोअर वैल्यूएशन पे चल रही है। वो स्टॉक को अगर अपना स्विच करके ये स्टॉक में से लॉस बुक कर करके वो स्टॉक को अगर अपना पोर्टफोलियो में लेंगे तो हो सकता है एक साल में आपको बहुत बढ़िया सा रिटर्न देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो इसीलिए आप अपना पोर्टफोलियो का जरूर ख्याल रखिए, और अगर आप होल्ड करना चाहते हैं तो मेरे हिसाब से होल्ड कर सकते हैं। कंपनी फंडामेंटली बहुत स्ट्रॉन्ग स्टॉक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर ये स्टॉक में किसी ने दस साल में इन्वेस्टमेंट किया है तो दस साल में वो प्रॉफिट में है, nine percent C A G R profit में है। पाँच साल में बल्कि उसको बिल्कुल प्रॉफिट नहीं हुआ है, जीरो परसेंट इस पे बैठा हुआ है, लेकिन डिविडेंड तो उसको मिला होगा। इसी बात नहीं कि डिविडेंड नहीं मिला होगा, डिविडेंड तो जरूर मिला होगा फ्रेंड्स, ठीक है। डिविडेंड इन्वेस्टमेंट वो भी एक दूसरी तरह का इन्वेस्टमेंट होता है, लेकिन इसमें जिसने swingtrade किया होगा उसको भी बहुत बढ़िया फायदा हुआ होगा। ऐसा नहीं कि swingtrade वाले कमाए नहीं है, swingtrade वाले बहुत बार कमाए होंगे, ठीक है।
फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए। अगर चैनल पे नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है तो। तो उसके साथ में अगर आप मेरे साथ में जुड़ना चाहते हैं तो ये व्हाट्सअप का नंबर है, इस नंबर पे आप मेरे साथ में जरूर जुड़ सकते हैं। वहाँ से काफ़ी सारे स्टॉक है जो कि हमारा बहुत बढ़िया वैल्यूएशन पे मिल रहा है। अगर आप वो फायदा उठाना चाहते हैं तो मेरे साथ में जरूर जुड़ सकते हैं। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नया एक वीडियो में।